हेलो माय डियर फ्रेंड्स, आज हम पढ़ रहे हैं Worksheet नंबर 61 है सम, राजनीतिक विज्ञान की। देखिए यानी पॉलिटिकल Science की है, इसमें है हमारे यह पावर शेयरिंग जो इसके हमें रिवीजन करनी है। तो हमारा पहला क्वेश्चन कहता है कि करेक्ट करना है अंडरलाइन फ्रेज को। In 1956 the act as a passed as is recognised Tamil as the only official language in the Sri Lanka. तो आपका आंसर है इसका तमिल के जगह सिंहला। ओके, देखिए आपका आंसर है सिंहला। सेकंड क्वेश्चन आपका कहता है कि तम, Tamil in Sri Lanka feel, felt alienated because an act was pass to recognise English is the only official language. A government follow the preferential policy that favor only the single uh, applicant for the university position and the government job, and a new constitution stipulate that the state shall protect only the Buddhism. तो आपका आंसर क्या है? D, all of the above. इन तीनों जो ऊपर जितने भी कमेंट्स दिए हुए हैं कि सिंहली को सिर्फ एक ऑफिशियल लैंग्वेज माना गया और साथ साथ गवर्नमेंट ने ये रूल पास कर दिया कि गवर्नमेंट जॉब में और यूनिवर्सिटी में सिर्फ सिंहली को ही मान्यता मिलेगी। और थर्ड है कॉन्स्टिट्यूशन के अकॉर्डिंग सिर्फ गवर्नमेंट जो है सिर्फ बुद्धिज़्म वाले धर्म को ही सिर्फ मान्यता देगी। तो आपका आंसर क्या है? D, all of the above. Third question आपका कहता है फिलिंग द ब्लैंक्स है कि are violent conflict between the two opposing groups within a country that becomes so intense that it appear like a war is known as the civil war. एक ऐसी लड़ाई जो एक घर में ही, एक कंट्री में ही इस तरीके से कॉन्फ्लिक्ट हो जाए जिसे लगे कि घर, हमारे कंट्री में ही वॉर होना स्टार्ट हो गया, इसे हम सिविल वॉर कहते हैं। आपने मूवी दे-, मूवी भी देखी होगी आपकी सिविल वॉर है ना, अमेरिका, कैप्टन अमेरिका की, तो उसमें क्या है उनके घर में ही लड़ाई स्टार्ट हो गई, उसी तरीके से सिविल वॉर होता है। फोर्थ आपका क्वेश्चन कहता है कि आपको दो स्टेटमेंट दी गई है, असर्शन और दी रीजन। असर्शन कहता है a distrust between the Sinhala and the Tamil turned into widespread conflict. Reason है इसका new constitution stipulate that the shall only protect the Buddhism in the Sri Lanka. तो आपका ऑप्शन है both A and R the, uh, true and R is the correct explanation of the A. Both A and R the true and R is, but R is the not correct explanation of the A. A is correct but R is incorrect and A is wrong but R is correct. तो आपका आंसर जो है बी वाला है कि ए भी सही है और आर भी सही है, लेकिन जो आर है हमारा रीजन है वो करेक्ट एक्सप्लेनेशन नहीं करता है ए का। ए कहता है कि सिंहला और तमिल के बीच में बहुत ज़्यादा कॉन्फ्लिक्ट हो गए। कारण इसका क्या है कि, कि गवर्नमेंट ने ये रूल पास किया था कि जो सिर्फ है श्रीलंका सिर्फ बुद्धिज्म, धर्म को ही सिर्फ, प्रोटेक्ट करेगी, तो नहीं, इसमें और भी बहुत सारी चीज़ें हैं, वो सब मिलाकर टोटल इस बात को इसका रीज़न बनेगा। अब देखिए फिफ्थ आपको कह रहा है कि explain the cartoon in your own words. आपको एक्सप्लेन करना है इस कार्टून में। तो देखिए आपको देखिए, यहाँ पे देखिए आपका डेमोक्रेसी है, डेमोक्रेसी की जो रेन है सिर्फ एक ही बंदों के हाथ में है, ठीक है। तो आपको क्या समझ में आया कि आपको क्या कहना है? तो मेरे हिसाब से देखिए इसका आंसर है, A picture show that the old powers in only one hand. There is a no one for the power sharing. Okay, picture हमें ये शो करती है कि जो जितनी पावर है सिर्फ एक ही हाथ में है, ठीक है। फिर आपका सिक्स क्वेश्चन कहता है how many amendments have been made in the constitution of the Belgium before eighteen, uh, nineteen seventy two nineteen ninety three. Nineteen seventy से लेकर नाइनटीन नाइनटी थ्री में कितने अमेंडमेंट्स हुए बेल्जियम में? तो आपका आंसर है इसका फोर अमेंडमेंट्स। सेवन्थ क्वेश्चन कहता है Sri Lanka, uh, which type of government was adopted in the Sri Lanka to maintain the dominance in the Sinhala community? तो इसका आपका आंसर है मेजोटेरियनिज्म, ठीक है। मेजोटेरियनिज्म का मतलब क्या होता है, कौ-, जो यहाँ पे क्या था, सिंहला जो है उनकी पावर बहुत ज़्यादा थी और वहाँ पे जब मेजोरिटी में क्या था सिंहला परसेंट ही थे, इसीलिए उसकी, आ, पॉपुलैरिटी और उनकी मेजोरिटी को देख कर ही उसकी सरकार बनी थी। न, आपका एट क्वेश्चन कहता है which two main language, uh, language are spoken in the Belgium. Belgium में कौन सी दो मेन लैंग्वेज बोली जाती है? तो आपका है डच और फ्रेंच। नाइन्थ है which major group social group consider the large share in the population of Sri Lanka? तो आपका आंसर है सिंहला। टेंथ है आपका name any two country which share the border with the Belgium. तो आपका आंसर है इसका फ्रांस एंड जर्मनी। एक बार आंसर हम फिर से देख लेते हैं। देखिए फर्स्ट का आपका सिंहला है, सेकंड का आपका D all of the above, third का आपका सिविल वॉर है, फोर्थ का आपका बी है, फिफ्थ आपका कहता है कि picture show that the all the powers in only one hand, फिर आपका सिक्स्थ कहता है फोर्थ अमेंडमेंट, सेवन्थ कहता है मेजोटेरियनिज्म, एट कहता है डच एंड फ्रेंच, नाइन्थ कहता है सिंहला और टेंथ है आपका फ्रेंच और जर्मनी। ओके फ्रेंड्स, यहाँ पे हमारा वीडियो कंप्लीट होता है। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा, इसे लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए। और भी वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को subscribe कीजिए। Thank you.